મુંબઈથી મોટા સમાચાર, મરાઠા અનામતને લીલી ઝંડી મળી ગઈ છે. અનામત મુદ્દે બોમ્બે હાઈકોર્ટનો આ નિર્ણય છે. બારથી તેર ટકા મળી શકે છે અનામત. કોર્ટે માન્યું છે મરાઠા સમાજ આર્થિક રીતે પછાત છે અને માટે બારથી તેર ટકા અનામત મળી શકે છે. આ પહેલા સોળ ટકાની માંગ કરવામાં આવી હતી. તો મરાઠા અનામત આંદોલનને અનામતને લઈ અને લીલી ઝંડી, કારણ કે આ પહેલા મોટું આંદોલન પણ ચાલ્યું. અનામત મુદ્દે બોમ્બે હાઈકોર્ટે આ મહત્વપૂર્ણ નિર્ણય લીધો છે. બારથી તેર ટકા મળી શકે છે અનામત. તો કોર્ટે માન્યું છે કે મરાઠા સમાજ આર્થિક રીતે પછાત છે, માટે અનામત આપવું જોઈએ, જેના કારણે તેઓ સદ્ધર થઈ શકે. તો સામાજિક જે ઢાંચો છે તેમાં ઇક્વાલિટી તેમને મળી શકે, માટે તેમને ઉપર લાવવા માટે અનામત જરૂરી છે, તે કોર્ટે પણ માન્યું છે. તો પ્રધાનમંત્રી Narendra modi જાપાનના પ્રવાસે અને ભારતીય સમુદાયને સંબોધી રહ્યા છે. સીધા જઈએ ત્યાં.
जब मैं आपसे जवाब सुनता हूं इतना आनंद आता है कि सच्चाई की जीत है, ये हिंदुस्तान के लोकतंत्र की जीत है। भारत के मन को आप japan में बैठ करके भी भली भांति समझ पाते हैं, अनुभव कर पाते हैं। उनके एस्पिरेशंस और आपके एस्पिरेशंस के बीच में कोई फर्क महसूस नहीं होता है। तब जाकर के जवाब आपके मुंह से सुनने का अवसर मिलता है और तब मन को बहुत संतोष होता है कि हम सही दिशा में हैं। कभी-कभी स्टेडियम में हम क्रिकेट मैच देखते हैं तो बाद में पता चलता है कि आउट कैसे हुआ, बॉल कहां से कहां गया था। लेकिन जो घर में टीवी पर देखता है, दूर से देखता है, उसको तुरंत पता चलता है कि वेवलेंथ में गड़बड़ है, इसलिए आउट। और इसलिए आप इतने दूर बैठकर जो हिंदुस्तान को देखते हैं तो सत्य पकड़ने की ताकत आपकी ज्यादा है। और इसलिए भी आपके जवाब सच्चाई की जीत, लोकतंत्र की जीत, देशवासियों की जीत, मेरे लिए जवाब बहुत बड़ी अहमियत रखते हैं। मुझे एक नई ताकत देते हैं, नई प्रेरणा देते हैं और इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूं।
डेमोक्रेटिक वैल्यूज के प्रति समर्पित रहते हुए आशाओं और आकांक्षाओं के प्रति विश्वास इस जीत के पीछे भी एक कारण है। आप कल्पना कीजिए, 61 करोड़ वोटर्स ने 40-45 डिग्री टेम्परेचर में अपने घर से कहीं दूर जाकर के वोट किया है। 61 करोड़। अगर चाइना को छोड़ दें तो दुनिया के किसी देश की पॉपुलेशन से ज्यादा मतदाता है ये। और भारत में लोकतंत्र की विशालता, व्यापकता, उसका भी अंदाज 10 lakh, 10 lakh polling stations, more than 40 lakh EVM machine, more than 600 political party active थी, चुनाव में भागीदार थी, और मोर देन 8,000 कैंडिडेट्स। कितना बड़ा उत्सव होगा लोकतंत्र का। मानवता के इतिहास में इससे बड़ा लोकतांत्रिक चुनाव नहीं हुआ है और हर भारतीय को इस बात का गर्व होना चाहिए। भविष्य में भी इस रिकॉर्ड को अगर कोई तोड़ेगा, इस रिकॉर्ड को अगर कोई बेहतर बनाएगा, तो वो हक भी हिंदुस्तान के हाथ में ही है। एक प्रकार से इसका कॉपीराइट भारत के पास है। भारतीय होने के नाते हम सभी को, भारत के शुभचिंतकों को तो इस पर गर्व है ही, पूरे विश्व को भी ये प्रेरित करने वाला है। इससे फिर साबित हुआ है कि लोकतंत्र के प्रति भारत के सामान्य जन की निष्ठा अटूट है। हमारी लोकतांत्रिक संस्थाएं और लोकतांत्रिक प्रणाली दुनिया में अग्रणी है। साथियों, भारत की यही शक्ति 21वीं सदी के विश्व को नई उम्मीद देने वाली है। ये चुनाव, उसका प्रभाव सिर्फ भारत तक सीमित रहने वाले नहीं है। विश्व के लोकतांत्रिक मन को ये प्रेरित करने वाली घटना है। न्यू India की आशाओं और आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए ये जनादेश मिला है और ये आदेश पूरे विश्व के साथ हमारे संबंधों को भी नई ऊर्जा देगा। अब दुनिया भारत के साथ जब बात करेगी तो उसको विश्वास है, हाँ भाई ये जनता जनार्दन, इन्होंने इस सरकार को चुना है, पूर्ण बहुमत के साथ चुना है और इनके साथ जो कुछ भी तय करेंगे ये आगे ले जाएंगे। विश्वास अपने आप पैदा होता है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में पूर्ण बहुमत वाली सरकार होने बहुत बड़ी बात होती है, लेकिन पूर्ण बहुमत वाली सरकार में भी पहले से अधिक जनमत जब जुड़ता है तो वो शक्ति तो बढ़ती है, लेकिन उससे ज्यादा विश्वास बढ़ता है। सबका साथ, सबका विकास, और उसमें लोगों ने अमृत मिलाया, सबका विश्वास। इसी मंत्र पर हम चल रहे हैं। वो भारत पर दुनिया के विश्वास को भी और मजबूत करेगा और विश्व को आश्वस्त करेगा। ये, ये मैं अनुभव कर रहा हूं, ये विश्व को आश्वस्त करेगा। साथियों, जब दुनिया के साथ भारत के रिश्तों की बात आती है तो japan को उसमें एक अहम स्थान है। ये रिश्ते आज के नहीं हैं, बल्कि सदियों के हैं। इनके मूल में आत्मीयता है, सद्भावना है, एक दूसरे की संस्कृति और सभ्यता के लिए सम्मान है। इन रिश्तों की एक कड़ी महात्मा गांधी जी से भी जुड़ती है। संयोग से ये पूज्य बापू की 150वीं जन्म जयंती का भी वर्ष है। गांधी जी की एक सीख बचपन से हम लोग सुनते आए हैं, समझते आए हैं, और वो सीख थी, बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो, बुरा मत कहो। भारत का बच्चा बच्चा इसे भली भांति जानता है, लेकिन बहुत कम लोगों को ये पता है कि जिन तीन बंदरों को इस संदेश के लिए बापू ने चुना, उनका जन्मदाता सत्तरवीं सदी का japan है, सेवनटीन सेंचुरी का japan है। मिझारू, किकाजारू और इवाजारू, japan की धरोहर है, जिनको पूज्य बापू ने एक महान सामाजिक संदेश के लिए प्रतीकात्मक के रूप में चुना और उसको प्रचारित किया, प्रसारित किया। साथियों, हमारे आचार, व्यवहार और संस्कार की एक कड़ी japan में बौद्ध धर्म के आने से भी पहले की बताई जाती है। अभी अगले महीने क्योटो में गियोन त्योहार आने वाला है और इस गियोन त्योहार में जिस रथ का उपयोग होता है उसकी सजावट भारतीय रेशम के धागों से होती है। और ये परंपरा आज की नहीं है, अनगिनत काल से चली आ रही है। इसी तरह सिची फुकुजिन, सेवन गॉड्स ऑफ फॉर्च्यून, उन सेवन गॉड में से चार का संबंध सीधा सीधा भारत से है। मां सरस्वती की बेंजाइतेन, मां लक्ष्मी की किचिजोतेन, भगवान कुबेर की विशामोन और महाकाल की दाइकोकुतेन के रूप में japan में मान्यता है। साथियों, फैब्रिक प्रिंटिंग के जो शिबोरी आर्ट भारत और japan के रिश्तों का एक बहुत पुराना, एक प्रकार से ताना बाना है, सूत्र है। Gujarat के कच्छ और जामनगर में सदियों से बांधनी जिसको कहते हैं, बंधानी कोई बोलते हैं, कोई बांधनी बोलता है, उसके कलाकार इस कला में उसी रेसिस्ट टेक्निक का उपयोग करते हैं जो यहां भी सदियों से इस्तेमाल है। यानी japan में उस काम को करने वाले लोग और कच्छ में और जामनगर में करने वाले, आपको ऐसे ही लगेगा कि आप japan में है और japan वाले वहां जाएंगे लगेगा Gujarat में है। इतनी सिमिलैरिटी है। इतना ही नहीं, हमारे बोलचाल के भी कुछ सूत्र हैं जो हमें जोड़ते हैं, जिसे भारत में ध्यान कहा जाता है, उसे japan में जेन कहा जाता है।
और जिसे भारत में सेवा कहा जाता है उसे japan में भी सेवा ही कहा जाता है। सेवा परमो धर्मः, यानी निस्वार्थ सेवा को भारतीय दर्शन में सबसे बड़ा धर्म माना गया है। वहीं japan के समाज ने इसको जी करके दिखाया है। साथियों, स्वामी विवेकानंद, गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, जस्टिस राधा विनोद पाल सहित अनेक भारतीयों ने japan के साथ हमारे रिश्तों को मजबूत किया है। japan में भी भारत और भारतीयों के लिए प्यार और सम्मान का भाव रहा है। इसी कि दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद से ही भारत japan के बीच के रिश्ते और मजबूत होने लगे। लगभग दो दशक पहले प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी और प्रधानमंत्री योशिरो मोरी जी ने मिलकर हमारे रिश्तों को ग्लोबल पार्टनरशिप का रूप दिया था। 2014 में प्रधानमंत्री बनने के बाद मुझे मेरे मित्र प्रधानमंत्री शिंजो आबे के साथ मिलकर इस दोस्ती को मजबूत करने का मौका मिला। हम अपने डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप को राजधानियों और राजनयिकों की औपचारिकताओं के दायरे से बाहर निकालकर सीधे जनता के बीच ले गए। प्रधानमंत्री आबे के साथ मैंने टोक्यो के अलावा क्योटो, ओसाका, कोबे, यामानाशी इसकी यात्राएं भी की थी। यहां कोबे तो मैं कभी-कभी गलती हो जाती, कभी कहता हूं चार बार, कभी कहता हूं पांच बार, कभी कहता हूं तीन बार, लेकिन बार बार आया हूं। और Pm नहीं था तब भी आता था, आपके साथ बैठता था। प्रधानमंत्री आबे जी ने पिछले वर्ष यामानाशी में अपने घर में उन्होंने मेरा स्वागत किया। उनका ये स्पेशल जेस्चर हर हिंदुस्तानी के दिल को छूने वाली बात थी, वरना डिप्लोमेटिक रिलेशन में इस प्रकार का पर्सनल टच बहुत कम होता है। दिल्ली के अलावा अहमदाबाद और वाराणसी प्रधान आबे को, मेरे मित्र को ले जाने का सौभाग्य मुझे मिला। प्रधानमंत्री आबे मेरे संसदीय क्षेत्र और दुनिया की सबसे पुरानी सांस्कृतिक और आध्यात्मिक नगरी में से एक काशी में गंगा आरती में भी शामिल हुए और सिर्फ शामिल हुए नहीं, उनको जब भी जहां पर कुछ भी बोलने का मौका आया, उस आरती के समय उन्होंने जो अध्यात्म की अनुभूति की, उसका जिक्र किए बिना वो रहे नहीं। आज भी।
તો મહત્વપૂર્ણ સમાચાર, આઈસીસી વન ડે રેન્કિંગમાં ભારત પ્રથમ ક્રમાંકે એકસો ત્રેવીસ પોઈન્ટ સાથે ટીમ India નંબર વન પર પહોંચી ગઈ છે. ઇંગ્લેન્ડ એકસો બાવીસ પોઈન્ટ સાથે બીજા નંબરે છે. તો ક્રિકેટ ચાહકો માટે પણ આ સારા સમાચાર છે. આઈસીસી વન ડે રેન્કિંગમાં ભારત પ્રથમ ક્રમાંકે આવી ગયું છે. એકસો ત્રેવીસ પોઈન્ટ સાથે નંબર વન પર પહોંચ્યું છે ટીમ India.